हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल CCC WiFi study पर। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे CCC exam देने के लिए आपको एडमिट कार्ड के साथ में और क्या-क्या डॉक्यूमेंट लेकर जाने होंगे। बहुत सारे सवाल आप सभी के आ रहे हैं, तो आज सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में मिलने वाले हैं। बट इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को बता दें, आप सभी अपने रेगुलर मॉक टेस्ट करते रहें। मॉक टेस्ट आप www.cccwifistudy.com पर कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारे मॉडल पेपर आपको मिलेंगे, तो यहाँ से मॉडल पेपर यानी आप 100 क्वेश्चन के मॉक टेस्ट कर सकते हैं, यहाँ पर 30 क्वेश्चन के मॉक टेस्ट कर सकते हैं और यहाँ से आप चैप्टर वाइज मॉक टेस्ट कर सकते हैं। जिन बच्चों को ई बुक की आवश्यकता है आप यहाँ से ई बुक भी डाउनलोड कर सकते हैं। और आप सभी के लिए जो नया साथी हैं, एक विशेष डिस्काउंट ऑफर आ गया है। ये ऑफ़र पहले आओ पहले पाओ के आधार पर होगा। यहाँ पर सभी बैचेज का प्राइस अभी आप 349 देख पा रहे होंगे, तो आप 349 में सभी बैचेज, चाहे जुलाई बैच आप ज्वाइन करें, जून बैच आप ज्वाइन करें या मई बैच आप ज्वाइन करें, ये आप 349 में ज्वाइन कर सकते हैं। ध्यान रहे, ये ऑफ़र केवल पहले 50 बच्चों के लिए दिया गया है। अगर पहले 50 बच्चे 31 मई से पहले हो जाते हैं तो ये ऑफ़र पहले ही एक्सपायर हो जाएगा, नहीं तो फिर 31 मई को ये ऑफ़र आपका जो है वो एक्सपायर हो जाएगा। और यहाँ पर अगर 349 में बैच लेते हैं तो इसकी जो वैलिडिटी होगी वो आपकी 3 माह की ही रहेगी, ठीक है। तो 3 मंथ तक ये आप कोर्स देख पाएंगे अपने एप्लीकेशन में। तो अभी फटाफट से आपको जाना है और जो भी आप चाहें जून का या जुलाई का जब भी आपका एग्जाम है उस बैच को एनरोल कर सकते हैं मात्र 349 में। फ्लैट डिस्काउंट है, कोई कूपन कोड अप्लाई नहीं करना पड़ेगा, सीधे ही आपको 349 का प्राइस वहां पर दिखेगा और आप इसे एनरोल कर सकते हैं। चलिए, ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस नंबर पर मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं 9452299436 पर। चलिए अब बात करते हैं CCC exam को लेकर। जैसा कि बहुत सारे बच्चों के सवाल हैं कि सर हम जब एग्ज़ाम देने जाएंगे तो हमें क्या-क्या लेकर जाना है। जैसा कि आप सभी देख सकते हैं स्क्रीन पर एक बच्चे का CCC का एडमिट कार्ड है और इस बच्चे का जो एग्ज़ाम है वो थर्टी ऑफ मई को है, ठीक है। और यहाँ पर आ, इसका जो रिपोर्टिंग टाइम है वो है आठ अट्ठावन, यानी नौ बजे इसको वहाँ पहुँचना है और नाइन थर्टी पर एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा। देखिए एग्ज़ाम कितने टाइम का होता है, बहुत सारे बच्चे सवाल करते हैं। तो एग्ज़ाम ड्यूरेशन यहाँ पे लिखा हुआ है नब्बे मिनट। नब्बे मिनट का मतलब डेढ़ घंटे का एग्ज़ाम आपका होगा, ठीक है। अब आपको क्या-क्या लेकर जाना है, तो यहाँ पर देखो आप अपना जो एडमिट कार्ड डाउनलोड किया है वहाँ पे साफ-साफ लिखा होगा, महत्वपूर्ण आप देखेंगे लिखा है अभ्यर्थियों को उपस्थिति पत्र में अपने हस्ताक्षर करने की सलाह दी जाती है। आप जब, ठीक है, एग्जाम सेंटर में पहुंचेंगे और वहां पर एक उपस्थिति पत्र होगा, यानी अटेंडेंस सीट होगी, और उस अटेंडेंस सीट पर आपको हस्ताक्षर करना जरूरी है।
ऐसा न करने पर परीक्षा के लिए उनकी अभ्यर्थता पर विचार नहीं किया जाएगा। अभ्यर्थी को nielit द्वारा जारी प्रवेश पत्र के साथ एक मूल वैध फोटो पहचान पत्र लाना अनिवार्य है। अब बहुत सारे बच्चे कहते हैं क्या सर हमें फ़ोटो भी लेकर जाना है? तो यहाँ ऐसा नहीं लिखा गया है कि आपको फ़ोटो लेकर जाना है, यहाँ लिखा गया है फ़ोटो पहचान पत्र, यानी ऐसा पहचान पत्र जिस पर आपका फ़ोटो भी लगा हो वो लेकर जाना है, अन्यथा उन्हें परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं दी जाएगी। तो अब फोटो पहचान पत्र के रूप में आप क्या ले जा सकते हैं? सबसे अच्छा आप सभी के पास में आपका आधार कार्ड है, तो आप आधार कार्ड लेकर जा सकते हैं, क्योंकि आधार कार्ड पर क्या होता है, आपका फ़ोटो भी होता है। तो आधार कार्ड हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, वोटर आईडी कार्ड हो गया, ये आप पहचान पत्र के रूप में ले जा सकते हैं एडमिट कार्ड के साथ में, ठीक है। और वहाँ पर आपको थोड़ा पहले पहुँचना है, जैसे यहाँ पर देखो 9:30 पर एग्जाम स्टार्ट होता है, तो ये सब आपके एडमिट कार्ड पर लिखा होगा। रिपोर्टिंग टाइम आपका 9 बजे है, ठीक है। तो इससे भी आप आधा घंटा पहुँच जाएँ तो बहुत अच्छा होगा। बाकी आप सभी को ध्यान रखना है कि जो आपका एग्ज़ाम है उसमें टोटल आपको जो टाइम मिलेगा वो डेढ़ घंटे का मिलेगा, 90 मिनट का समय मिलता है। और आप जब एग्ज़ाम स्टार्ट करेंगे, ठीक है, जैसे आपका एग्ज़ाम शुरू होता है वहीं से काउंट डाउन शुरू हो जाएगा 90 मिनट का, ठीक है। और एक जो प्रश्न आपके सामने आएगा उसके लिए भी आपको 30 सेकेंड चाहिए होंगे, यानी 30 सेकेंड से पहले आप अगले प्रश्न पर नहीं जा पाओगे। तो हर प्रश्न के लिए कम से कम 30 सेकेंड देना पड़ेगा। बट अगर आप 30 सेकंड में भी प्रश्न को समझ नहीं पाते हैं और आप चाहते हैं कि अभी और हमें टाइम चाहिए, तो 30 सेकंड से ज़्यादा भी टाइम आप ले सकते हैं, यानी आप 40, 50, 60 सेकंड का भी समय ले सकते हैं। लेकिन बहुत ज़्यादा समय अगर आप एक प्रश्न पर लेते हैं तो जाहिर सी बात है समय कम पड़ जाएगा और पेपर आपका छूट जाएगा। ओके, तो 30 सेकंड भी पर्याप्त होते हैं, बहुत आराम से आप सोच समझ कर अपना जवाब कर सकते हैं 30 सेकंड में। बट अगर कभी किसी प्रश्न में ज़्यादा समय लेने की आवश्यकता पड़ती भी है तो आप ले सकते हैं, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, तो अब आप ध्यान देना है क्या लेकर जाना है अपने साथ। नंबर वन, आपको अपना एडमिट कार्ड लेकर जाना है, पहली बात। दूसरा, आपको अपना आधार कार्ड लेकर जाना है, ओरिजिनल, ठीक है, ये ध्यान रखना है, फोटोकॉपी नहीं चलेगा, ओरिजिनल आपको लेकर जाना है, ओरिजिनल। ओके, अगर आधार कार्ड नहीं है तो फिर वोटर आईडी कार्ड या फिर अन्य जो भी फोटो पहचान पत्र है वो आप लेकर जा सकते हैं। और जब एग्जाम हॉल में पहुंचे तो वहां पर अटेंडेंस सीट पर साइन करना भी आपके लिए ज़रूरी है। बाकी ये सारी जो यहाँ पर इन्फॉर्मेशन दी गई है इनको आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, समझ लीजिएगा। कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा या फिर मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, वहाँ पर भी हम आपको रिप्लाई करेंगे। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर शाम को साढ़े आठ बजे, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय.